Hello everyone, welcome to our YouTube channel SANRA ADVANCE EDUCATION. आज हम पढ़ने जा रहे हैं क्लास थर्ड की हिंदी की पाठ्यपुस्तक रेशम का लेसन 16। आज इस लेसन में एक कहानी पढ़ेंगे स्वामी विवेकानंद जी के बारे में। एक महान व्यक्ति हुए हैं ये, इनकी, इनके बारे में पढ़ेंगे, इनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो इस लेसन को शुरू करने से पहले इस लेसन में आए कुछ कठिन शब्दों के बारे में हम पढ़ेंगे, उनके अर्थ को समझेंगे कि जो कठिन शब्द इस लेसन में आए हैं उनका क्या-क्या अर्थ होता है। देखिए, ये कुछ कठिन शब्द इस लेसन में दिए गए हैं, दिए गए हैं जैसे मर्म का अर्थ होता है अर्थ। शिकागो क्या है? अमेरिका का एक प्रसिद्ध शहर है। इसके अलावा व्याख्यान होता है भाषण या उपदेश देना। दमन होता है समाप्त करना। बांसुरी लकड़ी का बना एक वाद्य यंत्र, इसके बारे में तो आप जानते होंगे। श्रोतागण होते हैं सुनने वाले लोग। सपूत सु, सुयोग्य पुत्र या योग्य पुत्र हम बोल सकते हैं। मंत्रमुग्ध करना मतलब प्रभावित करना या किसी की बात सुनकर उसके वश में हो जाना। रॉक मेमोरियल क्या है? याद में बनाई गई पत्थर की एक मूर्ति है, जो विवेकानंद जी की याद में एक मूर्ति बनाई गई थी। इस लेसन में हम उसके बारे में भी पढ़ेंगे। पैगंबर का अर्थ होता है ईश्वर का दूत या फिर नबी। ये नबी जो है उर्दू का शब्द है, ईश्वर का दूत हम बोल सकते हैं हिंदी में। तो अब शुरू करते हैं हम इस लेसन को। बड़े ध्यान से आपको ये समझना है, सुनना है। हमारे देश में बहुत से महान व्यक्ति हुए हैं जिन्होंने अपना जीवन देश और मानवता के कल्याण के लिए समर्पित कर दिया है। मतलब बहुत सारे लोग हुए हैं, बहुत सारे महान व्यक्ति हुए हैं जिन्होंने अपने जीवन को ही पूरे को समर्पित कर दिया है देश के लिए, मानव कल्याण के लिए। स्वामी विवेकानंद उनमें से एक थे। उनके बचपन का नाम नरेंद्र था। उनका जन्म 12 जनवरी सन अठारह सौ तिरसठ को हुआ था। जो स्वामी विवेकानंद थे उनका बचपन का नाम क्या था? नरेंद्र था। और उनका जो जन्म हुआ था वो 12 जनवरी अठारह सौ तिरसठ को हुआ था। उनके पिता विश्वनाथ दत्त बड़े विद्वान और प्रगतिशील विचारों के व्यक्ति थे। उनके पिता का नाम क्या था? विश्व, विश्वनाथ दत्त था और ये एक विद्वान और प्रगतिशील विचारों के व्यक्ति थे। उनकी माता भुवनेश्वरी देवी धार्मिक विचारों की थी। क्या नाम था इनकी माँ का? भुवनेश्वरी देवी, जो कि एक धार्मिक प्रवृत्ति की महिला थी, या धार्मिक विचारों की महिला थी। माता और पिता दोनों का प्रभाव विवेकानंद पर पड़ा, क्योंकि दोनों के विचार ही मतलब बहुत उच्च विचार के थे दोनों ही, माता और पिता इनके, तो उनके विचारों का प्रभाव इन पर बहुत ज़्यादा पड़ा। जो विवेकानंद, स्वामी विवेकानंद थे, उन पर उनके विचारों का प्रभाव बहुत ज़्यादा पड़ा। वे शिव का ध्यान लगातार घंटों बैठकर करते थे। कौन करते थे?
स्वामी विवेकानंद। एक बार उनका एक साथी एक गाड़ी के चक्के के नीचे आ गया। नंद नरेंद्र ने चक्के के नीचे से खींचकर उसकी जान बचाई। तो एक बार क्या हुआ था, इनका एक दोस्त था, साथी था, जो गाड़ी के चक्के के नीचे आ गया था। तो इन्होंने क्या किया था, उसको चक्के के नीचे से उसको खींच करके उसकी जान बचा ली थी। ये है स्वामी विवेकानंद, पिक्चर दी गई है, उनकी फोटो दी गई है। स्वामी विवेकानंद भगवान कृष्ण के सच्चे भक्त थे। वे महान विद्वान स्वामी रामकृष्ण परमहंस के शिष्य थे। किसके भक्त थे ये? भगवान श्री कृष्ण के सच्चे भक्त थे। और इनके गुरु का क्या नाम था? रामकृष्ण परमहंस। उनके गुरु ने उन्हें सच्चे धर्म के मर्म को समझाया, सच्चे धर्म के अर्थ को समझाया और कहा कि लोगों को सत्य ज्ञान के बारे में बताओ और उन्हें सही रास्ता दिखाओ। विवेकानंद ने बहुत यात्राएं की और लोगों को सत्य ज्ञान और भारतीय दर्शन के बारे में बताया। वे अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में अमेरिका के शिकागो शहर गए, जहां उन्होंने विश्व धार्मिक सम्मेलन में हिंदू धर्म एवं भारतीय दर्शन के एकमात्र प्रतिनिधि के रूप में भाग लिया। वहां उन्होंने बहुत आत्म आत्मविश्वास के साथ एक भाषण दिया भाषण दिया जिससे लोग काफी प्रभावित हुए। उसके बाद उन्होंने कई दूसरे स्थानों की यात्राएं की। भारतीय दर्शन पर दिए गए उनके व्याख्यानों को लोगों ने बड़े ध्यान से सुना। मतलब भारतीय दर्शन पर जो उन्होंने अपने विचार लोगों के सामने रखे थे या उपदेश जो दिए थे, उनके विचारों को या भावों को लोगों ने बड़े ही ध्यान से सुना था। एक बार एक अमेरिकी व्यक्ति ने स्वामी विवेकानंद से पूछा, क्या भगवान कृष्ण पैगंबर थे? स्वामी जी ने उत्तर दिया, इसमें संदेह नहीं है, मतलब इसमें कोई शक नहीं है कि वे महान आत्मा थे। उन्होंने क्रूरता मतलब निर्दयता और अत्याचार के खिलाफ लड़ाई लड़ी और बुरे कर्म करने वालों का दमन किया। तो एक अमेरिकी व्यक्ति था, उसने विवेकानंद स्वामी विवेकानंद से ऐसे ही पूछ लिया कि क्या भगवान कृष्ण जो थे वो पैगंबर थे, भगवान के दूत थे, ईश्वर के दूत थे? तो उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से उसको उत्तर दिया कि इसमें कोई संदेह वाली, कोई शक वाली बात नहीं है, वो एक महान आत्मा थे। उन्होंने जो निर्दयता या अत्याचार के खिलाफ लड़ाई लड़ी थी और बुरे काम करने जिन्होंने जिनके जो बुरे कर्म करते हैं उनका दमन किया था या उनका नाश किया था। अमेरिकी व्यक्ति ने पुनः प्रश्न किया, फिर से अमेरिकी व्यक्ति ने उनसे क्वेश्चन पूछ लिया। अब क्या पूछा उन्होंने?
यह कहना कितना सत्य है कि जब भगवान कृष्ण बांसुरी बजाते थे तो गायें उनकी तरफ खींची चली आती थी। अब उसने, क्योंकि कृष्ण जी के भक्त थे, तो जो अंग्रेज व्यक्ति था, अमेरिकी व्यक्ति था, वो उनसे लगातार क्वेश्चन पूछे जा रहा था। अब उसने पूछ लिया कि इसमें कितनी सच्चाई है कि जब भगवान कृष्ण बांसुरी बजाते थे तो जो गायें हैं वो उनकी तरफ खींची चली आती थी। अब देखिए कितने सुंदर तरीके से इन्होंने उसको जवाब दिया था। स्वामी विवेकानंद अपना व्याख्यान देते रहे। जब लोग उनका भाषण ध्यानपूर्वक सुन रहे थे तो अचानक भाषण बंद कर देते और दौड़कर सड़क के दूसरे किनारे पर चले जाते। श्रोतागण भी दौड़कर सड़क के दूसरे किनारे पर पहुंच जाते। स्वामी जी दोबारा अपना भाषण वहां देने लगते। वहां वे कुछ देर तक भाषण करते और फिर पुनः दौड़कर सड़क के दूसरे किनारे पहुंच जाते। श्रोतागण भी पुनः उनके पीछे दौड़ दौड़ते हुए सड़क के दूसरे किनारे पहुंच जाते। स्वामी जी द्वारा ध्यान स्थान बदल बदल कर व्याख्यान दिए जाने से अमेरिक अमेरिकियों को बहुत आश्चर्य हुआ। देखिए क्या हुआ था कि उस अमेरिकी व्यक्ति को समझाना चाह रहे थे, मतलब वो एक व्याख्यान मतलब कोई भाषण वो दे रहे हैं, उपदेश दे रहे हैं, तो लोग उनको बड़े ध्यान से सुनते थे। पहले ही हम बता चुके हैं कि जब ये कोई बात बताते थे, उपदेश देते थे, तो लोग उनकी बातों को बड़े ही ध्यान से सुनते थे। तो इन्होंने क्या किया, उस अमेरिकी व्यक्ति को समझाने के लिए एक जगह पर भाषण दिया और फिर भाषण को रोक करके दूसरी जगह पर या सड़क के दूसरे किनारे पर चले गए। तो भीड़ फिर इनके पीछे पीछे चली गई। फिर इन्होंने वहाँ भाषण देना शुरू किया, फिर वो वहाँ भाषण बंद करके फिर दूसरे किनारे आ गए। फिर भीड़ पूरी श्रोतागण जो थे इनके पीछे पीछे वहीं पर आ गए। वहाँ उन श्रोतागणों ने इनके भाषण को सुना, इन्होंने फिर भाषण बंद कर दिया और फिर दूसरे सड़क के किनारे पर पहुंच गए। तो इस तरीके से वो जब स्थान बदल रहे थे तो जो लोग थे, अमेरिकी जो थे, वो बड़े ही आश्चर्य में पड़ गए कि आखिर ये कर क्या रहे हैं। अब देखिए क्या हुआ था, क्या वो समझाने की कोशिश कर रहे थे। स्वामी जी ने श्रोताओं से पूछा, आप लोग मेरे पीछे क्यों भाग रहे हैं? श्रोताओं ने उत्तर दिया, आपके भाषण ने हमें मंत्रमुग्ध कर दिया है, मतलब हमें भाव विभूत कर दिया है या फिर अभिभूत कर दिया है। मंत्र में विभूत होना, मंत्रमुग्ध मतलब होता है प्रभावित करना, बहुत ज़्यादा प्रभावित कर दिया है। स्वामी जी ने कहा, मैं एक साधारण आदमी हूँ और आप मेरा भाषण सुनने के लिए मेरे पीछे पीछे दौड़ रहे हैं। भगवान कृष्ण महान आत्मा थे, तो क्या यह संभव नहीं है, क्या यह संभव नहीं है कि जब वे बांसुरी बजाते हों तो उसे सुनने के लिए गायें उनकी तरफ खींची चली जाती हों? देखिए ये समझाना चाहते थे स्वामी विवेकानंद कि मैं तो एक साधारण सा व्यक्ति हूँ, जबकि जो कृष्ण भगवान है वो तो एक महान आत्मा थे। अगर मेरे पीछे आप आ सकते हो तो वो तो महान है, उनकी बांसुरी सुन करके गायें भी जा सकती हैं, उनके लिए भी ये कोई असंभव बात नहीं है।
स्वामी जी का उत्तर सुनकर श्रोतागण काफी प्रभावित हुए। हिंदू धर्म एवं भारतीय दर्शन पर दिए गए व्याख्यानों से भी श्रोतागण बहुत प्रभावित हुए। स्वामी जी को अमेरिकी और यूरोप में बहुत सम्मान दिया गया। उनकी प्रसिद्ध सिर्फ उनकी प्रसिद्धि सिर्फ उनके लिए ही नहीं थी, बल्कि उनकी मातृभूमि के लिए भी थी। मतलब वो जो प्रसिद्ध हो रहे थे यूरोप और अमेरिका में, ये सम्मान उनको दिया जा रहा था, तो वो जो सम्मान था वो केवल उनके अकेले के लिए नहीं था, वो उनकी पूरी मातृभूमि के लिए था। स्वामी जी रामकृष्ण मिशन के सच्चे अनुयायी थे। उन्होंने अपना शेष जीवन इस मिशन की शिक्षाओं के प्रसार प्रचार में लगा दिया। स्वामी विवेकानंद भारत माता के सच्चे सुपूत थे। सच्चे सुपूत मतलब सच्चे पुत्र, आज्ञाकारी या फिर सुयोग्य पुत्र थे। वे एक संत, विद्वान और महान देशभक्त थे। उनकी मृत्यु 1902 ईस्वी में हुई। भारत के इस महान सपूत की याद में कन्याकुमारी के नज़दीक विवेकानंद रॉक मेमोरियल का निर्माण किया गया है। मतलब इनकी एक मूर्ति को बनाया गया है कन्याकुमारी के नज़दीक। बच्चों, विवेकानंद के जीवन जीवन वृत्त से हमें देशभक्ति एवं मान, मानव कल्याण की प्रेरणा लेनी चाहिए कि वो किस तरीके से, मतलब उन्होंने अपना पूरा जीवन किस तरीके से मानव कल्याण और देशभक्ति के लिए निछावर कर दिया। हमें जाति, धर्म और स्वार्थपरता से ऊपर उठकर मानवता एवं मातृभूमि की सेवा करने का प्रण लेना चाहिए। स्मरणीय तथ्य क्या है? विश्व में शांति के लिए ज़रूरी है कि हम समानता, समन्वय और मित्रता मित्रता के साथ रहें। अगर हम विश्व में शांति बनाए रखना चाहते हैं तो इसके लिए ज़रूरी है कि हम समानता, समन्वय और मित्रता के साथ रहें। इस लेसन के बहुविकल्प प्रश्नों की बात कर लेते हैं। देखिए, इस बुक में मेरे पास जो बुक है उसके अंदर ये लिखे हुए नहीं थे क्वेश्चंस, अगर आपके पास हैं तो ठीक है, नहीं तो आप भी लिख लेंगे। जैसे पहला प्रश्न है, स्वामी विवेकानंद का जन्म कब हुआ? तो स्वामी विवेकानंद का जो जन्म हुआ था वो कब हुआ था? 12 जनवरी अठारह को। स्वामी विवेकानंद किसके भक्त थे? तो स्वामी विवेकानंद भगवान श्री कृष्ण के भक्त थे। स्वामी विवेकानंद 1893 में कहाँ गए थे? तो कहाँ गए थे? अमेरिका के शिकागो में। तो हम यहाँ पर अमेरिका टिक कर लेंगे। अब हम बात करते हैं सही कथन में सही तथा गलत में गलत का निशान लगाना है। विवेकानंद बचपन में निर्भीक एवं चिंतनशील प्रकृति के बालक थे, बिल्कुल सही बात है। विवेकानंद के जीवन पर उनके माता-पिता का कुछ भी प्रभाव नहीं पड़ा, तो ये तो पूरी तरीके से गलत है। उनके माता-पिता के विचारों से ही तो प्रभावित थे वो।
बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा था। विवेकानंद रॉक मेमोरियल चेन्नई के समीप है, बिल्कुल भी नहीं। कहाँ पर पढ़ा था हमने अभी? कन्याकुमारी के समीप पढ़ा था, तो ये आपका गलत हो जाएगा। विवेकानंद माँ दुर्गा के अनन्य भक्त थे, गलत है ये। किसके भक्त थे ये आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे। विवेकानंद ने अमेरिका एवं यूरोप में काफ़ी मान सम्मान प्राप्त किया, बिल्कुल सही बात है, ये आपका करेक्ट हो जाएगा। अब हम बात करते हैं रिक्त स्थान की। ऑप्शंस दिए गए हैं, इन्हीं को उठा करके फिल करना है। स्वामी विवेकानंद का जन्म कब हुआ था? अठारह सौ तिरसठ में हुआ था। स्वामी स्वामी जी के पिता का नाम क्या था? विश्वनाथ दत्त था। स्वामी जी के गुरु का नाम क्या था? तो स्वामी जी के गुरु का नाम था रामकृष्ण परमहंस। विश्व धार्मिक सम्मेलन अठारह सौ तिरानवे में अमेरिका के शिकागो शहर में हुआ था। स्वामी जी की मृत्यु सन उन्नीस सौ दो में हुई थी। बच्चों ये थी आज की वीडियो। इस लेसन की पीडीएफ आपको ग्रुप में शेयर कर दी जाएगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी। साथ ही अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें, जिससे हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। Thank you.